Infertility या बंध्यत्व आजकल एक मुख्य समस्या में से उभरता हुआ सामने आ रहा है and most of the couple are facing this issue nowadays. आइए जानते हैं ayurved इसके बारे में क्या कहता है। मैं Dr Anupama Sharma, ayurved आचार्य, गर्भ संस्कार कंसल्टेंट एंड infertility एक्सपर्ट। पिछले पंद्रह सालों से मैं infertility की फील्ड में क्लासिकल ayurved के साथ ही ट्रीटमेंट कर रही हूँ। तो आइए सबसे पहले जानते हैं infertility कैसे अराइज होता है और क्यों होता है। जैसे कि हम सभी जानते हैं ayurved जो है वो त्रिदोष सिद्धांत को लेकर चलता है, मतलब कि वात, पित्त और कफ यदि बैलेंस कंडीशन में है तो हमारा शरीर डिजीज फ्री है या हेल्दी कंडीशन में है। यदि इनका बैलेंस बिगड़ता है तो शरीर में डिजीजेस पैदा होनी शुरू हो जाती हैं और जब ये डिजीजेस पैदा होती हैं तो उनका एक सिम्टम के फॉर्म में हम infertility को लेते हैं। तो इस तरह से ayurved जो है इसको एक इंडिपेंडेंट डिजीज़ या आ, किसी तरह का उपद्रव ना लेकर एक डिपेंडेंट मीन्स किसी डिजीज़ के सिम्टम की फॉर्म में जो है इसको लेकर चलता है। तो infertility या बंध्यत्व जो है वो एक सिम्टम है बहुत सारी या किसी एक डिजीज़ का, जिसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम ले लेकर चलते हैं, जैसे कि थायराइड हो गया, पीसीओडी है, पीसीओएस है, अगर ये सब हैं तो इनके सिम्टम की फॉर्म में जो है infertility आता है। तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि ये एक सिम्टम है, तो इसके कारण क्या है? आजकल जो है हमारा लाइफस्टाइल बहुत ख़राब हो गया है। तो सबसे पहले हम लाइफस्टाइल को इसमें लेकर चलते हैं, जिसके अंतर्गत सबसे पहले तो हमारा डाइट, जंक फूड है, फैटी फूड है, प्रिजर्व्ड फूड है जिसमें बहुत ज़्यादा सॉल्ट्स एडेड रहते हैं या बहुत ज़्यादा शुगर्स का एडिशन हो गया है, बहुत ज़्यादा डीप फ्राइड चीज़ें हैं, मैदा वाली चीज़ें हैं। तो इस तरह का अगर हम आहार विहार का बहुत ज़्यादा सेवन करते हैं तो हमारा मेटाबॉलिज्म जो है ख़राब होता है और मेटाबॉलिज्म ख़राब होने की वजह से बहुत सारे हार्मोन्स को डिस्टर्ब करता है, जिसमें से कि जिसको हम ले सकते हैं thyroid, PCOD, endometriosis, irregular menstrual cycles. तो ये सब हमारे अनहेल्दी डाइट की वजह से ये प्रॉब्लम्स अराइज होना शुरू हो जाती हैं। इसके बाद जो है हमारा स्लीप पैटर्न कैसा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से स्लीप पैटर्न डिस्टर्ब हो जाता है या फिर बहुत ज़्यादा वर्क प्रेशर की वजह से लेट सोना होता है या जिनकी नाइट शिफ्ट्स रहती हैं उसकी वजह से भी हमारा जो मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब होता है, हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं and again it gives rise to infertility कि आ, हमारा जो है एग की क्वालिटी ख़राब होनी शुरू हो जाती है और रप्चर या तो ठीक से नहीं हो रहा है या इंटरनल लाइनिंग नहीं ठीक से बन रही है।
तो इस तरह से ये कुछ रीजंस हो सकते हैं infertility के। इसके अलावा stress is one of the major factor behind this infertility, क्योंकि अगर स्ट्रेस बढ़ता है तो वहीं पर हमारे हार्मोन्स जो हैं अगेन डिसबैलेंस होना शुरू हो जाते हैं और वो infertility को अराइज कर देते हैं। देन एज, अगर बढ़ती हुई एज है, सपोज अगर शादी लेट हुई है या फिर प्लानिंग जो है वो लेट किया है, थर्टी प्लस, थर्टी फाइव प्लस या फोर्टी के अराउंड आप प्लान करते हैं, तो भी जो है ईजिली कंसीविंग नहीं हो पाता है, क्योंकि हमारा जो फर्टाइल पीरियड होता है it is best below the thirty years. जैसे जैसे एज एक्सीड होती चली जाती है द फर्टाइल विंडो या the conceiving age starts decreasing. इसके अलावा बहुत सारे हमारे बॉडी के फैक्टर्स रहते हैं कि आ, जैसे मैंने डिजीज़ के लिए बताया है कि डायबिटीज़, थायराइड या फिर इसके अलावा irregular periods, weight gain. Weight gain अगर आपका हो रहा है, फैट्स का डिपोजिशन हो रहा है, तो फैट्स भी हमारी बॉडी में मेटाबॉलिज्म को डिस्टर्ब करता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस पैदा करता है, जिसकी वजह से हमारा हार्मोन्स का जो एक साइकिल है वो डिस्टर्ब हो रहा है और डिस्टर्ब होके जो है again it gives rise to infertility. तो ये कुछ मेजर फैक्टर्स हैं infertility के। तो ayurved इनको कैसे ट्रीट करता है, जी हाँ, अपने नेक्स्ट वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे step by step, how to cure and how to balance your doshas, how to balance your hormones through the simple Ayurvedic procedures and the herbal medicine. Thank you.